Hello everyone, welcome to all of you friends. यहाँ पे एक न्यू वैकेंसी आ गई है जो कि गवर्नमेंट जॉब की वैकेंसी है। junior engineer की यहाँ पे पोस्ट आ गई है, वेरियस पोस्ट है। यहाँ पे कौन कौन से यहाँ पे ब्रांच वाले अप्लाई कर सकते हैं, सब कुछ हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। पे स्केल के बारे में डिस्कस करेंगे, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होने वाला है, क्या इसमें एक्सपीरियंस भी लगेगा, सब कुछ यहाँ पे डिस्कस करेंगे। क्या डेट रहने वाला है, किस तिथि तक आप लोग अप्लाई कर सकते हैं, सब कुछ हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। क्या ऑनलाइन आपका एग्जाम होगा, ऑफलाइन या मार्क्स बेसिस पे होगा, सब कुछ हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। यहाँ पे पे स्केल यहाँ पे देख पा रहे हैं, अच्छी खासी यहाँ पे पे स्केल है चवालीस हज़ार नौ सौ, यानी कि लगभग लगभग पैंतालीस हज़ार आपको इन हैंड आपको सैलरी पर मंथ दिया जाएगा। तो ये अच्छी खासी यहाँ पे आप वैकेंसी है और पे स्केल भी काफ़ी अच्छी है, बढ़िया है, यानी कि पैंतालीस हज़ार काफ़ी बढ़िया यहाँ पे पे स्केल है। तो सब कुछ हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं, तो आप लोग अंत तक बने रहिए। यहाँ पे देख पा रहे हैं कि इलेक्ट्रिसिटी सर्विस कमीशन जो कि यूपी की तरफ से वैकेंसी है, काफ़ी बढ़िया वैकेंसी है। पैंतालीस हज़ार आपको इन हैंड सैलरी दिया जाएगा। क्या कुछ इसमें दिया गया है सब कुछ हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट नंबर यहाँ पे देख पा रहे हैं, आ, इसको आप लोग फॉर्म यदि भरना है आपको तो इसको आप लोग याद रखिए, क्योंकि बाद में जो है कि इसी एडवर्ट विज्ञापन नंबर से आपका कोई भी नोटिफिकेशन आएगा तो आप लोग इसको याद करके रखिएगा। तो यहाँ पे हम लोग डिस्कस करते हैं कौन-कौन से ब्रांच वाले अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे देख पा रहे हैं कि फर्स्ट जो कोड है, कोड नंबर 161 जो कि ई एंड एम यहाँ पे पोस्ट का कैडर है। यहाँ पे junior engineer electrical का यहाँ पे वैकेंसी है। डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग यहाँ पे मांगा गया है, यानी कि यहाँ पे सिर्फ डिप्लोमा वाले अप्लाई कर सकते हैं। जो भी यहाँ डिप्लोमा में इंजीनियरिंग किए हैं वे यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। कौन से कैटेगरी में कितना कितना पोस्ट है हम लोग यहाँ पे डिस्कस करते हैं। अनरिजर्व यानी कि जनरल की बात करें तो 81 यहाँ पे पोस्ट है। इसी में ई डब्ल्यू एस जो इकोनॉमिक वीकर सेक्शन कैंडिडेट है उनके लिए यहाँ पे 21 सीट है। ओ बी सी जो ओ बी सी से बिलोंग करते हैं उनके लिए यहाँ पे 25 सीट है। एस सी के लिए यहाँ पे 60 सीट है, काफ़ी अच्छी खासी यहाँ पे पोस्ट है। एस टी के लिए यहाँ पे 4 सीट आरक्षित है। बात कर लेते हैं नेक्स्ट जो कोड है एक सौ बासठ जो कि junior engineer electronics and telecommunication के लिए है। तो आपका डिप्लोमा इन इलेक्ट्रॉनिक्स में या टेलीकम्युनिकेशन में है तो आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे अनरिजर्व की बात करें तो एक पोस्ट यहाँ पे है और ई डब्ल्यू एस की बात करें तो 0 पोस्ट है इसमें, और ओ बी सी में 14 इसमें पोस्ट है, तो ई ओ बी सी में काफ़ी अच्छा खासा यहाँ पे पोस्ट है। एस सी में बात करें तो 6 और एस टी में 0 यहाँ पे सीट अवेलेबल है। तो इस तरह से देखें कि किस कौन-कौन से ब्रांच वाले यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। काफ़ी अच्छी खासी पोस्ट है और सैलरी भी यहाँ पे काफ़ी अच्छी खासी आप लोग को मिलने वाली है।
अब यहाँ पे हम लोग नेक्स्ट डिस्कस करते हैं पे स्केल के बारे में। तो हम लोग पहले ही पे स्केल के बारे में देख चुके हैं, लगभग लगभग पैंतालीस हज़ार आपको पे स्केल यहाँ पे दिया जाएगा। तो ये काफ़ी अच्छी खासी यहाँ पे पे स्केल है जो कि सेवन्थ पे के अनुसार यहाँ पे आपको पे करेंगे। यहाँ पे बात करें तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में, तो थ्री इयर्स यहाँ पे डिप्लोमा मांगा गया है। यहाँ पे देख पा रहे हैं कि three years diploma in examination in electrical engineering awarded by the प्राविधिक शिक्षा परिसंधान Uttar Pradesh डिप्लोमा। किसी भी स्टेट से आप लोग डिप्लोमा कर रखे तो आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसमें ऐसा नहीं है कि आपको Uttar Pradesh से ही खोजा जाएगा। यहाँ पे three years all India certificate A I C T से अप्रूवल होना चाहिए, यहाँ पे कहा गया है। इसी तरह आपको जो इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन में है, इलेक्ट्रॉनिक्स में उसी में उसमें भी आपको यहाँ पे उसी तरह थ्री इयर्स डिप्लोमा मांगा गया है। यहाँ पे देख पा रहे हैं इलेक्ट्रॉनिक्स या टेलीकम्युनिकेशन में आपने डिप्लोमा कर रखे हैं तो आप लोग यहाँ पे बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट की बात करें तो अट्ठारह सौ चार अठारह से चालीस साल वाले यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। एक एक दो हज़ार बीस के अनुसार यहाँ पे आपका एज जोड़ा जाएगा। एज रिलैक्सेशन में यदि आप लोग O B C S C S T से बिलोंग करते हैं, Uttar Pradesh से हैं, तो आपको एज में यहाँ पे छूट दिया जाएगा, यहाँ पे डिस्कस किया गया। बात कर लेते हैं यहाँ पे एग्जामिनेशन। तो एग्जामिनेशन क्या होने वाला है हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने थे। Examination selection process will be computer based test और कंप्यूटर सीबीटी होगा। वाराणसी, गोरखपुर, कानपुर, बरेली, लखनऊ, गाजियाबाद, नोएडा, ग्रेटर नोएडा, मेरठ, ये सभी सिटी है जो कि यहाँ पे आपका एग्जामिनेशन होगा। यहाँ पे बात कर लेते हैं 200 मार्क्स का यहाँ पे आपका एग्जाम होगा। आपका ब्रांच से कितना कितना क्वेश्चन पूछेगा आप लोग यहाँ पे टोटल पढ़ सकते हैं पॉज करके वीडियो। यहाँ पे आपको ब्रांच के बारे में दिया गया है कौन से ब्रांच से आपको कितना क्वेश्चन पूछा जाएगा और जनरल नॉलेज से कितना पूछ, पूछा जाएगा, सब कुछ यहाँ पे दिया गया है। यहाँ पे नेक्स्ट यहाँ पे बात कर लेते हैं कितना आपका निगेटिव मार्किंग है। तो each correct answer shall be one marks and each wrong shall carry addition additional negative marks of zero point two five, यानी कि वन फोर्थ यहाँ पे निगेटिव मार्किंग है। तो आप लोग को आ, अच्छे से निगेटिव मार्किंग को ध्यान में देखते हुए आपको क्वेश्चन को सॉल्व करना है। यहाँ क्या दिया गया है तो हाँ, तो यहाँ तो फ़ी के बारे में दिया गया है। तो फ़ी के बारे में हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। जो एससी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और जो यूपी से बिलोंग करते हैं उसको यहाँ पे सात सौ यहाँ पे लगेगा। अनरिजर्व वाले के यदि यदि ओबीसी वाले को यहाँ पे हज़ार रुपये लगेंगे। तो ओबीसी और अनरिजर्व वाले को यहाँ पे सेम यहाँ पे पे करने हैं। फिजिकली हैंडी जो पीएच कैंडिडेट है तो उनके लिए यहाँ पे मात्र दस रुपया फ़ी लगेगा। Candidate other than states of UP any category, तो यदि आप अदर स्टेट से बिलोंग करते हैं यूपी के छोड़ करके तो आप लोग को सिर्फ यहाँ पे आपको एक हज़ार पे करने होंगे। इसी तरह से यहाँ पे आ, दिया गया है और देख लेते हैं क्या दिया गया है यहाँ पे।
हाँ यहाँ पे देख पा रहे हैं और डेट जो दिया गया है जो आप लोग को इम्पोर्टेंट है, यहाँ पे ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिट करने की जो तारीख है यहाँ पे चार बारह से लेकर के यानी कि चार दिसंबर से आप लोग अट्ठाईस दिसंबर तक यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो ये डेट यहाँ पे दिया गया है। आ, नेट जो यहाँ पे सबमिशन यानी कि जो आपका ऑनलाइन चालान कटाने या जो कि आपका ऑनलाइन पे करने का यहाँ पे डेट दिया गया है, सेम डेट है, यानी कि आप चार दिसंबर से अट्ठाईस दिसंबर तक ही आप लोग पे भी कर सकते हैं। और जो फाइनल यहाँ पे सबमिशन ऑफ एप्लीकेशन फ़ी कम, हाँ तो यहाँ पे जो देख पा रहे हैं एसबीआई के माध्यम से ऑफलाइन के माध्यम से जो है आपका चार बारह से लेकर अड़तीस बारह तक आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर सॉरी यहाँ पे पे कर सकते हैं, जो कि चालान के माध्यम से। अब जो टेंटेटिव जो डेट दिया गया है कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट का, यहाँ पे फर्स्ट वीक ऑफ फरवरी 2021 में आपका यहाँ पे एग्जाम कंडक्ट होगी। तो आप लोग अभी से यदि इसका फॉर्म भरना है तो अभी से आपको प्रिपरेशन में लग जाना होगा, तब जाकर यहाँ पे आपका सिलेक्शन होने की पूर्ण संभावना होगी। यहाँ पे किसी भी आ, यहाँ पे हेल्प डेस्क ईमेल एड्रेस दिया गया है, आप लोग आ, जो यहाँ पे विभागीय वेबसाइट है आ, उसके माध्यम से यहाँ पे आप लोग इस जीमेल के माध्यम से कांटेक्ट कर सकते हैं। यदि किसी फ़ी में जैसे कि फ़ी यहाँ पे कट गया है, आपको फ़ी शो नहीं कर रहा है, कुछ भी यहाँ पे एरर आ रहा है ऑनलाइन करते समय, तो आप लोग इस ईमेल के माध्यम से आप लोग संपर्क कर सकते हैं। तो यही कुछ दिया गया था, और जो कि आज के डेट में, कल के डेट में यहाँ पे सॉरी ग्यारह ग्यारह दो हज़ार बीस के डेट में नोटिस आई है। तो आप लोग यहाँ से डेट यहाँ पे देख पा रहे हैं कि चार दिसंबर से आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो जो भी छात्र इसके लिए एलिजिबल है, आप बिल्कुल आप लोग अप्लाई करिए। अच्छी खासी वैकेंसी है, पोस्ट है, यहाँ पे सैलरी अच्छी खासी है। तो जो भी कैंडिडेट इसमें एलिजिबल है बिल्कुल आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट वैकेंसी के साथ। मिलते हैं।